सितारगंज की बंगाली कॉलोनी में नवविवाहिता की संदिग्ध अवस्था में मौत हो गई। परिजनों और पड़ोसियों का कहना है कि उसने साड़ी से फांसी लगाकर आत्महत्या की है। उन्होंने शव को नीचे उतारा, लेकिन उसकी तब तक मौत हो चुकी थी। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।
लतिका कालीनगर से थी और इसके शादी हमने यहीं सितारगंज बाईपास वार्ड नंबर 11 राजा बसु के साथ किया था। हमारे हैसियत के अनुसार जो भी हमसे बन पाया, हम सब रिश्तेदारों ने मिल बांट के, उसके बाप नहीं है, हमने सब ने थोड़ा थोड़ा दहेज देके उसकी शादी अच्छी तरीके से ही किया। शादी के कुछ ही दिन बाद इनके अंदर मनमुटाव हुआ और इनने मोटरसाइकिल की मांग कर दी। अभी कल जब हमारे मामा जी आए थे यहाँ इनके यहाँ दावत करने अपनी बेटी की शादी की, तब भी इनने मोटरसाइकिल की बात उठाया और उठाने के बाद मामा जी जब चले गए, उसके बाद अभी अब सवेरे ये लोग हमें खबर देते हैं कि आपकी लड़की की पेट में दर्द है। जब हम यहाँ आते हैं तो पता लगता है कि लड़की को मार दिया गया और ये लोग कहते हैं कि फांसी लगाया है। और हमारी बेटी के गले में ना कोई फांसी का निशान है, ना ही कोई इस टाइप का सिचुएशन दिख रहा है जैसे फांसी लगा के मरते हैं इंसान। हमारा सारे परिजनों का यही कहना है, सरासर उसका देखने में देखा यही जा रहा है कि उसका हत्या किया गया है, चाहे पाउजन से किया गया हो, चाहे मुंह दबा के किया गया हो, उसका हत्या किया गया है। और उसके गले में कोई रस्सी का निशान नहीं था और ना ही घर पे ऐसा कोई, हम लोग जाके देखे उसके घर पे ऐसा कोई संदिग्ध चीज़, ऐसा कुछ भी हमें नहीं दिखा जिससे हमारी बेटी आत्महत्या कर सकती है। और बहुत ही सुलझी पढ़ी हुई लड़की थी, अपने आप से शर्माने वाली बच्ची, वो कभी आत्महत्या कर ही नहीं सकती। अब हम ये चाहते हैं इन बाप बेटों के नाम, इसके माँ के नाम रिपोर्ट यहाँ कोतवाली तहरीर हम दे रहे हैं, कोतवाली तहरीर हमसे लें और इनके खिलाफ उचित कार्रवाई करें। हमारी बेटी को मारा गया है, ना ही हमारी बेटी ने कोई आत्महत्या किया। परिवार को न्याय मिलना चाहिए, उत्तरांचल सरकार से, भारत सरकार से, सारे संविधान से हमें न्याय मिलना चाहिए। यही आप लोगों से आग्रह करता हूं कि हमारी बेटी का जैसे कत्ल हुआ है, ऐसा ही इनके साथ उचित कार्रवाई हमारे कानून के लोग सितारगंज कोतवाली करें। यही।
दिन में एक सूचना मिली थी कि एक नवविवाहिता ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। उस सूचना पर पुलिस मौके पर गई और मृतका को उतार के मजिस्ट्रेट के माध्यम से उसका पंचनामा भरा गया। चूँकि शादी को उसको 1.5 माह हुआ है, इसलिए मजिस्ट्रेट द्वारा पंचनामे की कार्रवाई की गई है और परिजनों को सूचित कर दिया गया है। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। जैसे परिजनों की तहरीर आएगी, एप्लीकेशन आएगी, उसके आधार पर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।